हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Alok Bajpai और आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के number one study channel wifistudy पर। gs gk की क्लास से जुड़े हुए हैं। group d के बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो एक बार सभी विद्यार्थी जितने लोग भी हमारे साथ में यहाँ पर जुड़े हुए हैं सभी लोग एक बार भैया शेयर कर देंगे session को फटाफट से, तेज़ी से आप सभी लोग बच्चे session को शेयर कर दीजिएगा, session को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब भी कर दीजिए। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग बेहतरीन तरीके से शानदार जानदार प्रश्नों की यहाँ पर शुरुआत करने वाले हैं। तो सभी के सभी विद्यार्थी एक बार session को बच्चे शेयर जरूर करेंगे फटाफट से। मेरे प्यारे विद्यार्थियों फटाफट से शेयर कर देंगे भाई सारे के सारे लोग। चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग बेहतरीन तरीके से शानदार जानदार session की हम लोग शुरुआत करने वाले हैं। जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ में यहाँ पर जुड़ रहे हैं एकदम शुरुआत करने वाले हैं बिल्कुल प्यारे विद्यार्थियों। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो जिन लोगों ने मुझे Unacademy लर्नर ऐप पर फॉलो नहीं किया है वो सारे विद्यार्थी फॉलो जरूर करेंगे। और फॉलो करने पर आप लोगों को करना क्या है, फॉलो जब आप करेंगे तो मेरी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन जो आपकी लर्नर ऐप पर क्लास हो रही है उन सबका नोटिफिकेशन आप लोगों को जरूर मिलेगा। फॉलो करोगे आलोक कुमार बाजपेयी के नाम से, ठीक है भैया, सारे लोग बच्चे फॉलो कर लेंगे जरूर। और देखिए ये आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के फीचर्स हैं, आप सारे लोग जरूर यहाँ पर लेंगे। और कोड सभी लोगों को एक ही लगाना है, कोड लगाना है ए बी सर टेन, और इसके माध्यम से आपको सब्सक्रिप्शन लेने पर डिस्काउंट जरूर मिलेगा। ये आप लोगों का बच्चे एक Ask a Doubt by Unacademy है। यहाँ पर आप लोग अपना कोई भी क्वेश्चन, Unacademy लर्नर ऐप पर नया फीचर है, कोई भी क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हैं। इमेज सेंड करना है, इंस्टेंट आंसर मिलेगा। फ्री टेस्ट सीरीज आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। और रेज हैंड का प्रयोग करोगे जब आप लर्नर ऐप पर क्लास करते हो तो रेज हैंड का प्रयोग करके आप लोग यहाँ पर सीधे अपने फेवरेट एजुकेटर से बातचीत कर सकते हैं। और 19 दिसंबर को इस कॉम्बैट में हिस्सा जरूर लें, कोड लगाएं ए बी सर टेन और पहले से इनरोलमेंट करके अपना स्थान सुनिश्चित करें। प्लस कोर्स लेते समय अपना ड्यूरेशन सेलेक्ट करें, यहाँ पर referral code A B sir ten लिखिए, अप्लाई पर क्लिक कीजिए, प्रोसीड टू पे कीजिए। हो गया सब्सक्रिप्शन। पहला सवाल आ गया भाई, भारत के लोकपाल में कितने सदस्य हैं? लोकपाल, देखो एक हम लोग पढ़ते हैं यार लोकपाल, और एक पढ़ते हैं लोकायुक्त, पढ़ते हैं ना। लोकायुक्त राज्य में होता है और ये आपका हम लोग कहते हैं सेंट्रल में, ठीक है, केंद्र में और राज्य में। लोकपाल ये जो है इसमें आठ सदस्य हैं, चार न्यायिक यानी कि जुडिशियल है और चार ये गैर न्यायिक, ठीक है भाई। तो टोटल कितने सदस्य हो गए? आठ। अब अगर पूछा जाएगा लोकपाल के अध्यक्ष कौन, पहले पिनाकी चंद्र घोष, लोकपाल का कार्यकाल कितना होता है भाई? पांच बटे सत्तर, या तो पांच साल पहले पूरे हो जाए उनकी सर्विस के, या उनकी सत्तर साल आयु हो जाए वो रिटायर कर जाएंगे। ये पॉइंट आप लोगों को याद रखना है। कह रहे हैं सर नोटिफिकेशन लिंक के द्वारा क्या railway group d का लैंग्वेज चेंज किया जा सकता है? देखो जब आएगा सुधार करने के लिए एडिटिंग का तभी आप कर सकते हो, उससे पहले नहीं कर सकते हो, ठीक है। हाँ एक बार आएगा जरूर। टीएन सेशन किस वर्ष मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किए गए? हमारे देश की चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहे हैं टीएन सेशन साहब। ये जब सम्मानित किए गए थे तो सम्मानित किए गए थे रेमन मैग्सेसे। रेमन मैग्सेसे को हम लोग एशिया का नोबेल पुरस्कार कहते हैं। एशिया का नोबेल पुरस्कार हम लोग बोलते हैं मैग्सेसे को। क्यों? छह क्षेत्रों में नोबेल प्राइज दिया जाता है, छह क्षेत्रों में मैग्सेसे भी दिया जाता है। तो ये आपका उन्नीस सौ छियानवे में टीएन सेशन साहब को नवाजा गया था। पहला रेमन मैग्सेसे ये बच्चे विनोबा भावे को मिला था, ये बात याद रखिएगा। एक ऐसे व्यक्ति हैं जिनको भारत रत्न, जिनको दादा साहब फाल्के अवार्ड और जिनको मैग्सेसे अवार्ड तीनों मिले हैं, वो हैं कौन? वो हैं सत्यजीत रे। वो कौन है भाई? सत्यजीत रे। एक ऐसी महिला है जिनको भारत रत्न, नोबेल पुरस्कार और मैग्सेसे तीनों मिले हैं, वो है मदर टेरेसा। मदर टेरेसा को एकमात्र ऐसी महिला है जिनको भारत रत्न, नोबेल पुरस्कार और रेमन मैग्सेसे तीनों से नवाजा गया था, वो है मदर टेरेसा जी। ठीक है भाई, क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सप्तभंगी ने किस धर्म से संबंधित है? फटाफट आंसर करेंगे भाई मनोज कुमार, मनोहर, जितने लोग जुड़े हुए हैं। देखो यार, सप्तभंगी ने क्या मतलब होता है, इसको हम लोग स्यादवाद के नाम से भी जानते हैं और ये जैन धर्म से संबंधित है। तो आंसर क्या हो जाएगा? स्यादवाद या सप्तभंगी ने, इसके अन्य नाम भी है अनेकांतवाद, सप्तभंगी ने, इसके अन्य नाम भी हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला सवाल की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले जान लेंगे जैन साहित्य को आगम के नाम से जानते हैं। जैन साहित्य में जिस भाषा का प्रयोग किया गया है वो कौन सी है भाई? प्राकृत भाषा है। ठीक है। भारतीय नौसेना की पूर्वी कमान किस स्थान पर स्थित है भाई? पूर्वी कमान का जो ऑफिस है वो भाई कहां पर स्थित है? एक बार तेजी से प्यारे विद्यार्थियों आंसर करोगे। पूर्वी कमान का जो ऑफिस है वो कहां पर स्थित है, इसका मुख्यालय? क्या सही उत्तर होगा? देखो बच्चे, बहुत बेहतरीन सवाल है। भारतीय नौसेना का जो पूर्वी कमान है उसका जो मुख्यालय है वो बच्चे विशाखापत्तनम में है। तो अभी मुख्यालय हम लोग देख लेते हैं। ईस्टर्न कमांड का विशाखापत्तनम है, साउदर्न का कोच्चि है और वेस्टर्न का मुंबई है। ये तीनों भारतीय नौसेना की कमान है, याद रखिएगा। मानव रक्त की प्रकृति कैसी है? जब भी मानव रक्त की प्रकृति की बात आएगी तो हम लोग जानते हैं सोरेनसन ने एक पैमाना बनाया, उन्होंने कहा जीरो से चौदह और इस पैमाने का नाम दिया पीएच स्केल। पीएच पैमाने का मतलब हो गया full form potential potential of hydrogen. ये सात न्यूट्रल है, तटस्थ है, यानी कि जीरो से सात तक अम्लीय हैं और सात से ऊपर वाले क्षारीय हैं। और ब्लड का पीएच वैल्यू होता है 7.4। जब 7.4 है तो ऑब्वियसली क्या हो जाएगा यार, क्षारीय हो जाएगा। मेरी बात समझ में आ रही? ब्लड के चार कंपोनेंट हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, ब्लड प्लेटलेट्स और प्लाज्मा। ये चारों कंपोनेंट बच्चे ब्लड के कहे जाते हैं, ये भी आप लोग याद रखोगे। अगला सवाल है यार, आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल की तरफ। ये देखिए मैंने पूरा आपको समझा दिया है, ठीक है। मानव शरीर में मांसपेशियों की कुल संख्या कितनी है? उनतीस, तीस या 206 या छह सौ उनतालीस। मानव शरीर में मांसपेशियों की टोटल संख्या कितनी है भाई? मांसपेशियों की टोटल संख्या की अगर बात करेंगे तो कितनी हो जाती है? छह सौ उनतालीस मानव शरीर में मांसपेशियों की कुल संख्या है, इस बात को याद रखिएगा। और भाई हड्डी बच्चों में कितनी? 300 और एडल्ट्स में हम लोग कहते हैं 206 हड्डियां होती हैं। 206 को जब क्लासीफाई करते हो तो अच्छी कंकाल में 80 हैं और उपांगी कंकाल में 126 हैं, दोनों जोड़ देते हो तो कितनी हो जाती है यार? 206 हो जाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। मानव कंकाल को दो भागों में मैंने जैसा बताया आपको, अच्छी और उपांगी में। अच्छी कंकाल में कौन कौन से पार्ट आते हैं इसको बहुत ध्यान से देख लीजिएगा। इसमें स्कल पार्ट आता है, मेरुदंड आता है, पसलियां आती है, उरोस्थि की हड्डियां आती हैं। उरोस्थि का मतलब स्टर्नम, जिनसे पसलियां एक दूसरे से जुड़ी होती हैं। और ये अच्छी कंकाल में टोटल 80 बोन्स होती हैं, याद रखिएगा, ठीक है। उपांगी कंकाल है, अपेंडिकुलर स्केलेटन की बात करेंगे, इसमें क्या क्या आता है? हाथों की हड्डियां, पैरों की हड्डियां, उनके अवलंब, ये सब आते हैं भाई, कमर, हाथ, पैर, सब कुछ। और ये आपके 126। मानव शरीर के हाथ भाग में, इसमें हाथों में सबसे अधिक हड्डियां होती हैं, ये पॉइंट भी आप लोग याद रखोगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया? Henry Cavendish, Albert Einstein, Alfred Nobel या एडवर्ड टेलर ने? क्या सही आंसर हो जाएगा भाई? फटाफट आंसर करोगे। हाइड्रोजन बम पूछा गया है, परमाणु बम नहीं पूछा गया है, समझे भाई? हाइड्रोजन बम पूछा गया, परमाणु बम नहीं, ये बहुत ध्यान से बताना है। देखो हाइड्रोजन बम की बात करोगे ये एडवर्ड टेलर, और डायनामाइट अगर पूछा जाएगा, डायनामाइट, तो डायनामाइट या अल्फ्रेड नोबेल ने आविष्कार किया था। और हाइड्रोजन बम अगर कभी पूछा जाएगा तो ये आपका एडवर्ड टेलर, ठीक है, क्लियर है। हाइड्रोजन की खोज की है हेनरी कैवेंडिश ने। ऑक्सीजन मत लगा देना, ऑक्सीजन की प्रिस्टले और सीले ने की है, ऑक्सीजन प्रिस्टले सीले, हाइड्रोजन की कैवेंडिश ने, ठीक है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? नाभिकीय विखंडन, रेडियोधर्मिता, संलयन या आयनीकरण, क्या है भाई? फटाफट से मेरे प्यारे विद्यार्थियों आंसर करोगे। इस प्रश्न का सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? इस प्रश्न का प्यारे विद्यार्थियों आपका सही उत्तर क्या होगा? एक बार तेजी से आंसर करेंगे भाई, फास्ट।
देखिए बेहतरीन क्वेश्चन है, आप सभी लोग इसका आंसर करोगे। इस प्रश्न का मेरे प्यारे विद्यार्थियों सही उत्तर क्या होगा, फटाफट से आंसर करेंगे। देखो यार बहुत बढ़िया सा सवाल है और बहुत मस्त तरीके से आप लोग यहाँ पर आंसर कर सकते हैं, बहुत मस्त तरीके से आप लोग आंसर कर सकते हैं। कैसे करोगे बहुत ध्यान से समझिएगा। सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है नाभिकीय संलयन। नाभिकीय संलयन का मतलब होता है जब बहुत सारे छोटे छोटे नाभिक जो हैं वो एक बड़ा नाभिक का निर्माण करते हैं तो संलयन, और इसका जस्ट अपोजिट विखंडन होता है। इसके जब बड़ा नाभिक छोटे छोटे नाभिक में विभाजित होता है तो वो विखंडन होता है, और इसमें बड़ी जबरदस्त ऊर्जा भी जारी होती है। याद रखिएगा कुछ इस तरीके की, इस चित्र के माध्यम से आप लोग देख सकते हैं कि छोटे छोटे गोले आपको यहाँ पर दिख रहे हैं और एक बड़ा सा गोला मिला और बड़ा सा विस्फोट सा हुआ और ये बहुत अत्यधिक ऊर्जा यहाँ पर उत्पन्न होगी। ठीक है, याद रहेगा। इसको हम लोग परमाणु संलयन के कारण ये होता है क्योंकि उदाहरण के लिए सूर्य और अन्य तारों द्वारा जो जारी ऊर्जा है वो संलयन के कारण होती है, याद रखिएगा। ठीक है, यह हाइड्रोजन बम का आप लोग यहाँ पर एक तस्वीर देख सकते हो कि हाइड्रोजन बम परमाणु संलयन पर आधारित होता है और ये एटम बम से लगभग आप समझ सकते हैं एक हजार गुना अधिक शक्तिशाली भी होता है। कर्णप्रयाग में कौन सी दो नदियां मिलती हैं? देखो ये जो प्रयाग वाला है मैंने बहुत अच्छी ट्रिक बताई है। क्या बताई है? कपा, रमा, दबा, ठीक है, नान और वाद बताइए। अब यहां पर ए देखो सभी में कॉमन है, ए सभी में है, ऐसा कोई नहीं है जिसमें ए ना हो, सभी में है। तो ए के मतलब अलकनंदा है, के के मतलब कर्णप्रयाग, आर के मतलब रुद्रप्रयाग, देव डी के मतलब देवप्रयाग, या एन के मतलब नंदप्रयाग, वी के मतलब विष्णु प्रयाग। ये पांच प्रयाग हैं। कर्णप्रयाग में पिंडर अलकनंदा मिलती है, रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी अलकनंदा मिलती है, देवप्रयाग में भागीरथी अलकनंदा मिलती है, नंद प्रयाग में अलकनंदा धौली गंगा मिलती है और विष्णु प्रयाग में धौली गंगा अलकनंदा मिलती है। तो प्रश्न का उत्तर कर्णप्रयाग, पिंडर और अलकनंदा, क्योंकि कपा यहां पर आपका निकल के आता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई। कर्णप्रयाग पूरा मैंने यहां पर आपको समझा दिया है, अभी ये सारी की सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। अब यहां पर देखिए पांचों प्रयाग दिए हैं, तस्वीर के माध्यम से समझ लेंगे। ये तस्वीर है देखो पांचों प्रयाग की, इस तरीके से गई है। ये देव प्रयाग बना, फिर रुद्र प्रयाग, फिर कर्ण प्रयाग, फिर नंद प्रयाग, फिर आपका विष्णु प्रयाग, और यहां पर जो आपका केदारनाथ है, केदारनाथ स्थल जो है ये मंदाकिनी के किनारे स्थित है, और जो बद्रीनाथ है ये आपका अलकनंदा के किनारे स्थित है। ये भी आप लोग याद रखोगे। ठीक है बच्चे, हाँ या ना एक बार बता दोगे कमेंट सेक्शन में सारे के सारे विद्यार्थी। निम्नलिखित में से कौन सा बेमेल है? इसमें से बेमेल कौन सा है? फटाफट आंसर करोगे भाई।
देखो बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत बेहतरीन, इसको बहुत ध्यान से समझोगे। ऋग्वेद का उपवेद आयुर्वेद है, बिल्कुल है। अथर्ववेद का उपवेद शिल्पवेद बिल्कुल है। यजुर्वेद का उपवेद गंधर्व वेद बिल्कुल नहीं। यजुर्वेद का क्या हो जाता है? धनुर्वेद हो जाता है। यजुर्वेद का धनुर्वेद उपवेद हो जाता है। देखो इसको याद करने का तरीका मैंने बताया था, एक तरफ वेदों का सही क्रम लिखो यार रायसा, उसके सामने लिख दो एडीजीएस। क्या बोला था? एडीजीएस, ठीक है, ये मैंने बोला था। अब देखो ऋग्वेद का ए से आयुर्वेद उपवेद है, यजुर्वेद का डी से धनुर्वेद उपवेद है, यस से सामवेद का जी से गंधर्ववेद उपवेद है, ए से आयुर अथर्ववेद का एस से शिल्पवेद उपवेद है। तो भैया ये वेद और उपवेद का ट्रिक है, आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। रायसा के सामने क्या लिखना है? एडीजीएस। बस आपके वेद और उपवेद चारों याद हो जाएंगे, क्वेश्चन गलती नहीं होने का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहां पर देखिए मैंने चारों लिख कर दे दिए हैं, बस आपको रायसा मैं फिर से लिखे दे रहा हूं, बस ये कोड याद रखना है, रायसा और एडीजीएस, देखो मिला लोगे एकदम निकल के आ जाएगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कॉपर से बना दर्पण वैनिटी बॉक्स को हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल में पाया गया था? कॉपर से बना दर्पण वैनिटी बॉक्स ये सब कहां से पाया गया था हड़प्पा सभ्यता में, ये आप लोग बताओगे। देखो बहुत बढ़िया सवाल है, ये दोनों के दोनों चीजें हड़प्पा से प्राप्त हुई हैं वैनिटी बॉक्स, इसीलिए हम लोग कहते हैं कि हड़प्पा सभ्यता में का क्या बिल्कुल मेकअप करने की प्रथा थी, तो कह सकते हो हाँ, क्योंकि श्रृंगार दान वैनिटी बॉक्स वहां से पाया गया है, तो ये हमको इस बात का प्रमाण देता है। हड़प्पा किस नदी के किनारे? रावी। मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे? सिंधु नदी के किनारे मोहनजोदड़ो है। लोथल किस नदी के किनारे है? तो आपका याद होना चाहिए यार भोगवा नदी के किनारे है, ठीक है। सुरकोतड़ा गुजरात का स्थल है, ये भी गुजरात का है, ये पाकिस्तान, ये पाकिस्तान, दोनों पाकिस्तान के। मोहनजोदड़ो कहां पर? तो लरकाना जिले में, और हड़प्पा कहां पर? तो मोंटगोमरी जिले में। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और हड़प्पा से क्या क्या मिला है? आर थर्टी सेवन कब्रिस्तान मिला है। हड़प्पा से एक पंक्ति में छह अन्न के भंडार मिले हुए हैं। तांबा निर्मित दर्पण और वैनिटी बॉक्स भी यहां से प्राप्ति हुई है, ये भी आप लोग याद रखोगे, ठीक है। मोहनजोदड़ो सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा क्षेत्रफल में स्थल है मोहनजोदड़ो। विशाल स्नानागार यहां से मिला हुआ है, ठीक है। और एक कांसे की नर्तकी की मूर्ति भी भाई मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है, याद रखिएगा। लोथल से युगल समाधान के साक्ष्य मिले हैं, जिसमें महिला के साथ एक पुरुष की समाधि है। चावल के साक्ष्य भी आपके लोथल से मिले हुए हैं। कालीबंगा से सात अग्निवेदिकाओं की श्रृंखला है, लकड़ी के हल और जुते हुए खेत के साक्ष्य भी कालीबंगा से ही प्राप्त होते हैं। अभिधम्म पिटक को मोग्गलिपुत्त ने संकलित किया था, ये कौन सी बौद्ध संगीति में संकलित किया था अभिधम्म पिटक को? फटाफट आंसर करोगे भाई। अभिधम्म पिटक को जो संकलित किया गया वो भैया कौन सी बौद्ध संगीति में संकलित किया था मोग्गलिपुत्त ने? एक बार तेजी से आंसर करोगे भाई।
देखो यार बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत ध्यान से इसको करोगे। ये जो आपका अभिधम्म पिटक है यह मोगलपुत्तिस द्वारा संकलित किया गया था और यह संकलित किया गया था तीसरी बौद्ध संगीति में। अब यहां पर समझ लोगे, देखो आरबीपीके मैंने बहुत बार बताया है, राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र, कुंडलवन, ये बौद्ध संगीतियों का क्रम है। पहली राजगृह में, दूसरी वैशाली में, तीसरी पाटलिपुत्र में और चौथी आपकी कुंडलवन में संगीति होती है। अगला सवाल है आपका, ये देखिए सारी की सारी संगीतियां हैं, पहले आप लोग देख लोगे एक बार शॉर्ट में। चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में सप्तपर्णी गुफा स्पेशल वेन्यू था जहां पर हुई थी ये। अजात शत्रु शासक है, अध्यक्ष है महाकश्यप। ठीक, परिणाम क्या हुआ, इसमें विनय पिटक और सुत्त पिटक का संकलन किया गया। ठीक, दूसरी हुई है तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में, और ये कहां पर स्थान है, वैशाली में, और कौन सी जगह थी, बालुकाराम बिहार में। ये भी याद रखोगे, बालुकाराम बिहार में। अध्यक्ष कौन है, कालाशोक है भाई। ठीक, ये देखिए शासक है कालाशोक, अध्यक्ष है आपका सबक अमीर। तीसरी बौद्ध संगीति जो हुई है इसमें देखिए दूसरी में आपके स्थाविर महासंघिक बन जाते हैं, और तीसरी पाटलिपुत्र में हुई है। ये अध्यक्ष है मोगलपुत्तिस, किसने कराया, अशोक ने आयोजित कराई थी, और इसमें अभिधम्म पिटक को मोगलपुत्तिस के द्वारा संकलित किया गया। चौथी आपकी ये होती है कनिष्क के समय में, अध्यक्ष है वसुमित्र, उपाध्यक्ष है अश्वघोष, और कहां पर होती है, कुंडलवन कश्मीर में। ये पॉइंट आप लोगों को क्लियर होना चाहिए। और इसमें बौद्ध धर्म को पुनः दो भागों में विभाजित कर दिया जाता है, हीनयान और महायान में। ठीक है, पाके पागा हार्नबिल फेस्टिवल ये कहाँ का राज्योत्सव है? पाके पागा बताओगे भैया, पाके पागा हार्नबिल फेस्टिवल जो है ये कहाँ का भैया राज्योत्सव है? फटाफट आंसर करेंगे। देखो भैया पाके पागा हार्नबिल फेस्टिवल ये नागालैंड का है। कहाँ का है? नागालैंड। नागालैंड की राजधानी क्या है भैया? कोहिमा है। क्या हो जाती है? कोहिमा हो जाती है। राजभाषा क्या हो जाती है? अंग्रेजी इसकी राजभाषा है। ठीक है भाई, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय आहार दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय आहार दिवस पांच मई या छह मई, चार मई या तीन मई? क्या आंसर होगा भैया? फटाफट से आंसर करोगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जितने लोग जुड़े हुए हो एक बार तेजी से आंसर करेंगे। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? बोले भाई।
बिल्कुल बच्चे, बहुत बढ़िया सवाल है, देखो बहुत ध्यान से इसको कर सकते हो। अंतर्राष्ट्रीय आहार दिवस जो है ये आपका 6 मई को मनाया जाता है। 3 मई बड़ा इंपॉर्टेंट है, जिसको हम लोग बोलते हैं यार world press freedom day. World press जो फ्रीडम डे है वो आपका कब मनाया जाता है? 3 मई को। अगला सवाल है, दीक्षा डागर किस खेल से संबंधित खिलाड़ी हैं? दीक्षा डागर जो हैं ये आपकी किस खेल से संबंधित खिलाड़ी हैं? फटाफट आंसर करोगे। दीक्षा डागर, क्या सही उत्तर होगा भाई? फटाफट आंसर करेंगे भाई। दीक्षा डागर जो है ये आपकी किस खेल से संबंधित खिलाड़ी हैं? कभी भी पूछा जाए तो आप इजीली बता सकते हो यार, दीक्षा डागर जो है ये आपकी गोल्फ से संबंधित खिलाड़ी है। अब देखो बहुत सारे सवाल आपके स्पोर्ट्स से मिलते हैं। पोलो, इसको हम लोग चौगान भी बोलते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु ये खेल खेलते समय घोड़े से गिर जाने के कारण हुई थी। 4 खिलाड़ी होते हैं इसलिए चौगान बोलते हैं। क्रिकेट की बात करेंगे तो वर्ल्ड में क्रिकेट के जो पितामह कहे जाते हैं वो डब्ल्यू जी ग्रेस को कहते हैं, और भारत में रणजीत सिंह महाराजा को हम लोग कह देते हैं भाई क्रिकेट का पिता। ठीक है भाई। हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद, जिसका जन्म दिवस 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। ये सारे के सारे बड़े महत्वपूर्ण पॉइंट हैं। निम्नलिखित में से किसे मेगा डाइवर्स देश के रूप में जानते हैं? मेगा डाइवर कंट्री, क्या वो न्यूजीलैंड होगा, ऑस्ट्रेलिया, नेपाल या ऑस्ट्रिया? मेगा डाइवर कंट्री अगर पूछा जाएगा तो आप बहुत इजीली बता सकते हैं ये ऑस्ट्रेलिया हो जाता है भाई। मेगा डाइवर्स देश कौन सा हो जाता है? ऑस्ट्रेलिया हो जाता है। पॉइंट आपको याद रखना है। ठीक है भैया, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुनैन सिनकोना पादप के किस भाग में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है? और ये जो है मलेरिया के लिए बड़ी अच्छी दवाई भी थी। कुनैन, क्लोरोक्विन, कैमाक्विन, अब तो मलेरिया का टीका बन गया, हम लोग जानते हैं मलावी कंट्री ने बनाया है। और ये कुनैन सिनकोना हमेशा छाल से पाया जाता है। सिकंदर ने जब भारत पर आया भाई, आक्रमण किया, तो उसने उसके साथ कौन नहीं आया था? नियार्कस, आनेसिक्रेटिस, डायमिकस या अरिस्टोबुलस, कौन नहीं आया था? देखो ये सीरिया के राजा का दूत है, ये सीरिया के जो राजा हैं उनका राजदूत है, और ये आता है बिंदुसार के दरबार में। किसके दरबार में आता है? बिंदुसार के दरबार में। और बिंदुसार सीरिया के राजा से तीन चीजों की डिमांड करता है। कहता है हमारे लिए सूखे अंजीर, मीठी मदिरा और एक दार्शनिक भिजवाइएगा। लेकिन जब ये आता है तो सूखे अंजीर मीठी मदिरा तो लाता है और एक संदेश लाता है कि दार्शनिक का विक्रय करना यूनानी कानून के खिलाफ है। तो इसीलिए आंसर क्या हो जाएगा? ये सिकंदर के साथ नहीं आया, बाकी सब सिकंदर के साथ आया।
किसे मरणोपरांत भारत रत्न नहीं दिया गया? क्या आंसर हो जाएगा? देखो यार बड़ा बढ़िया सवाल है। नानाजी देशमुख को 2019 में मिला मरणोपरांत, भूपेन हजारिका को 2019 में मिला है मरणोपरांत, लाल बहादुर शास्त्री को पहला मरणोपरांत मिला है उन्नीस सौ छाछठ में, अटल बिहारी वाजपेयी जब जीवित थे तब मिला है 2015 में, और मदन मोहन मालवीय जी को भी 2015 में ही भारत रत्न से नवाजा गया था। अगला सवाल है भाई, गीतेगा को किस देश की राजधानी के रूप में घोषित किया गया था? उरुग्वे, हैती, घाना या बुरुंडी? गीतेगा, देखो उरुग्वे जहां पर पहला वर्ल्ड कप फुटबॉल होता है उरुग्वे, मोंटेवीडियो राजधानी है, हैती कैरेबियन कंट्री है, घाना कैपिटल अकरा है, बुरुंडी जिसको बुजुम्बुरा कैपिटल थी, अब हम कहते हैं उसका नाम भाई क्या हो गया, अब गीतेगा हो गया। अगला बढ़ते हैं, आरबीआई द्वारा बीस रुपए का नोट जारी किया गया, उसके पीछे भाई किसकी तस्वीर है? देखो दस रुपए कोणार्क सूर्य मंदिर, बीस रुपए तुरंत आंसर आ जाएगा एलोरा की गुफाएं, पचास रुपए पूछा जाएगा तो हो जाएगा हम्पी, उसके बाद में सौ रुपए पूछा जाएगा तो रानी की बाग, दो सौ रुपए पूछा जाएगा तो सांची का स्तूप, पांच सौ रुपए पूछा जाएगा तो लाल किला, दो हजार रुपए पूछा जाएगा तो मंगलयान। सब रट मारो एक फंसेगा जरूर, ठीक है भाई, सब रट मारिए एक जरूर फंसेगा। आगे बढ़ते हैं, किस पंचवर्षीय योजना को हैरट डोमर मॉडल के नाम से भी जाना जाता है? कौन सी पंचवर्षीय योजना हैरट डोमर मॉडल के नाम से भी जानी जाती है? बोलिए भाई। देखो यार बहुत बढ़िया सवाल है। हैरट डोमर मॉडल पर पहली पंचवर्षीय योजना, महालनोबिस मॉडल पर दूसरी पंचवर्षीय योजना। अब अगर कभी आपसे एक सवाल पूछा जाएगा, बस कोड याद रखना है, बीरू भीरू राज दुबे, ये कोड जरूर याद रखिए। अब इस पंचवर्षीय योजना में याद रखिएगा भिलाई, राउरकेला, दुर्गापुर, ये तीन स्टील प्लांट की स्थापना दूसरी पंचवर्षीय योजना में होती है। भिलाई रूस की सहायता से, राज और ये हम लोग कहते हैं ना, रा से क्या होता है, राउरकेला जर्मनी की सहायता से, जा से जर्मनी, दा से दुर्गापुर, बा से ब्रिटेन की सहायता से। लेकिन बोकारो स्टील प्लांट भी रूस की सहायता से बनता है, लेकिन ये बोकारो तीसरी पंचवर्षीय योजना में बनता है भैया। बोकारो जो है ये तीसरी पंचवर्षीय योजना में बनता है। क्लियर हुआ सारे लोगों को, हाँ या ना? कौन रविन्द्रनाथ टैगोर जी का साहित्यिक कार्य नहीं है? रविन्द्रनाथ टैगोर जी का, रविन्द्रनाथ टैगोर जी जिनको हम लोग गुरुदेव कहते हैं, क्या कहते हैं यार, गुरुदेव कहते हैं। इनकी गीतांजलि जिसको 1913 में इनके लिए इनको नोबेल प्राइज दिया गया, विसर्जन भी इनकी है, राजऋषि भी इनकी है, लेकिन दुर्गेश नंदिनी इनकी नहीं है। दुर्गेश नंदिनी जो है वो बंकिम चंद्र चटर्जी की है। किसकी है भाई? बंकिम चंद्र चटर्जी की दुर्गेश नंदिनी है, याद रखिएगा। क्लियर हुआ सारे लोगों को, हाँ या ना? एक बार कमेंट सेक्शन में यस करके बताएंगे, शेयर कर देंगे session को, यस करेंगे।
कौन गलत रूप से मेल खाता है इनमें से? कौन सा गलत रूप से मेल खाता है? सही उत्तर क्या होगा भाई? देखो बहुत बढ़िया सवाल है। कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया, तुगलकाबाद का निर्माण इल्तुतमिश ने बिल्कुल नहीं किया। तुगलकाबाद का निर्माण हम लोग कह देते हैं गयासुद्दीन तुगलक ने किया भाई, ठीक है, याद रहेगा। अलाई दरवाजा अलाउद्दीन खिलजी, हौज खास बिल्कुल सही है। अब यहां पर एक बड़ा सवाल पूछा जाता है, जहांपनाह नगर मोहम्मद बिन तुगलक है और तुगलकाबाद गयासुद्दीन तुगलक है, याद रखिएगा, जो इल्तुतमिश ने नहीं किया भाई निर्माण, ठीक है, तो यह मिसमैच हो जाएगा। मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, जहांपनाह नगर मोहम्मद बिन तुगलक, तुगलकाबाद सिटी ये आपका गयासुद्दीन तुगलक। भैया क्लियर है यहां तक? एक बार यस करके बता दोगे सारे लोग। रोशनी, औरंगजेब खान, मिस्टर तारिक, ललित, सारे लोग बताएंगे कि एकदम क्लियर है यहां तक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, होनोलुलु किस देश की राजधानी है? होनोलुलु, देखो ग्रीनलैंड की कैपिटल है नूक, एन यू यू के, ये ग्रीनलैंड की कैपिटल है। हवाई आइलैंड की कैपिटल हो जाती है होनोलुलु। उरुग्वे की कैपिटल मोंटेवीडियो, मेडागास्कर की कैपिटल अनंता मारिवो, याद रहेगा। तो होनोलुलु क्या हो गई भाई? हवाई आइलैंड। बराक हुसैन ओबामा का जन्म भैया यहीं पर हुआ था, जो अमेरिका के राष्ट्रपति रहे हैं, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किसे ब्लू सिटी कहते हैं? ब्लू सिटी के नाम से हम लोग जानते हैं कांडला, बिल्कुल नहीं, कांडला बंदरगाह है, उस बंदरगाह का नाम अब क्या हो गया? दीनदयाल पोर्ट हो गया भाई, तो ये हटाओ यार, बिल्कुल नहीं। कोची भी नहीं, हैदराबाद भी नहीं, सही आंसर क्या है? जोधपुर। ब्लू सिटी पूछा जाएगा और सन सिटी पूछा जाएगा, दोनों जोधपुर को कहते हैं ब्लू सिटी, सन सिटी दोनों। हाईटेक सिटी हैदराबाद को, मूसी नदी के किनारे स्थित है भाई। भारत का फिल्म और टेलीविजन संस्थान कहाँ है? दिल्ली, मैसूर, लखनऊ, पुणे। फटाफट आंसर कीजिए भाई। फिल्म और टेलीविजन संस्थान पूछा जाएगा कहां पर स्थित है। प्रश्न का मेरे प्यारे विद्यार्थियों सही उत्तर क्या हो जाएगा? फटाफट से आंसर करोगे आप, तेजी से मेरे प्यारे विद्यार्थियों आंसर करोगे। इस प्रश्न का आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? देखो यार बहुत बढ़िया सा सवाल है, बहुत मस्त सा क्वेश्चन है, आप सारे लोग आंसर कर सकते हो इसका, ठीक है, आप सारे लोग आंसर कर सकते हो। कैसे करोगे? देखो भैया बहुत जबरदस्त सवाल है। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका पुणे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण किसके द्वारा किया गया? Francis Day, George Wittet, Le Corbusier या गेराल्ड ओंगियार? फटाफट आंसर करोगे यार। गेटवे ऑफ इंडिया, देखो एक है इंडिया गेट नई दिल्ली में, और गेटवे ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है भाई? ये मुंबई में है, ये मुंबई में है गेटवे ऑफ इंडिया, याद रखना है। और गेटवे ऑफ इंडिया का जो बच्चे निर्माण किया गया है वो हम लोग जानते हैं जॉर्ज विटेट ने किया था। किसने किया? जॉर्ज विटेट। चंडीगढ़ का आर्किटेक्चर कौन था? तो ली कॉर्बूसियर। फ्रांसिस डे ने मद्रास शहर बसाया, गेराल्ड ओंगियार ने बंबई शहर बसाया था। यहां तक सबको क्लियर है? अगर क्लियर है तो एक बार भैया शेयर जरूर करेंगे यस करके।
केंद्र सरकार में मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है, लेकिन किसके प्रति उत्तरदायी होती है? फटाफट आंसर करोगे यार, किसके प्रति उत्तरदायी होती है मेरे प्यारे विद्यार्थियों? देखो यार, केंद्र सरकार में मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से जो उत्तरदायी होती है वो होती है भाई लोकसभा के प्रति। लोकसभा का आर्टिकल क्या है? इक्यासी है। राष्ट्रपति का आर्टिकल क्या है? बावन है। संसद का आर्टिकल क्या है? सेवेंटी नाइन है। ठीक है भाई, सारे आर्टिकल याद कर डालो। संसद में राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा तीनों मिलकर के होगा संसद का निर्माण। वर्ष 1980 में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया? 108 या 14 या 6 या 18? फटाफट आंसर करोगे भाई। देखो यार, उन्नीस सौ उनहत्तर में एक बार राष्ट्रीयकरण हुआ और ये 14 बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ। 1980 में दोबारा राष्ट्रीयकरण हुआ, ये छह बड़े बैंकों का हो गया, तो टोटल कितना हो गया भाई? 20 बैंकों का राष्ट्रीयकरण हो गया। 80 में पूछा है तो आंसर क्या हो जाएगा? 6। क्लियर है? 18 अगर पूछा जाएगा संख्या किसकी होती है तो पुराणों की। 108 पूछा जाएगा तो उपनिषद की संख्या होती है 108। सब नोट करते जाइए भाई, जो एडिशनल आपको लगे, जो आपको नहीं पता है तुरंत नोट करोगे, जो नहीं पता है तुरंत नोट करिए। अगला सवाल, भारत के किस राज्य में वन आवरण का प्रतिशत सबसे अधिक है? देखो बड़ा थोड़ा सा पेचीदा सवाल है। अब मान लीजिए किसी का 100 एरिया है, 100 में से 80 परसेंट अगर है तो वो वनावरण उसके एरिया के अकॉर्डिंग है, लेकिन टोटल ऐसे यहां पर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देखोगे तो यहां पर क्योंकि वना वन आवरण जो प्रतिशत है वो यहां पर सबसे अधिक वनों का प्रतिशत, सबसे अधिक जो वनों का प्रतिशत है वो एमपी है, याद रखिएगा। लेकिन वनावरण यानी कि जो टोटल एरिया है उसका टोटल तो आप मिजोरम लगाइएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जिला न्यायाधीश द्वारा नियुक्त किए जाते हैं भाई, जिला न्यायाधीश किसके द्वारा नियुक्त किए जाते हैं? मुख्यमंत्री या हाईकोर्ट का चीफ जस्टिस या महाधिवक्ता या राज्यपाल? फटाफट आंसर कीजिए। ओके भैया, ठीक है। देखो यार बहुत बढ़िया सवाल है। डिस्ट्रिक्ट जज आर्टिकल कौन सा? डिस्ट्रिक्ट जज का आर्टिकल नंबर 233 में डिस्ट्रिक्ट जज है, 233 में, याद रखिएगा। और डिस्ट्रिक्ट जज की नियुक्ति कौन करेगा? राज्यपाल साहब। ठीक, राज्यपाल को शपथ कौन दिलाएगा? याद रखिएगा, राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति महोदय करेंगे, लेकिन शपथ दिलाएंगे हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश। भैया ये पॉइंट नोट कर लीजिएगा, हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश शपथ दिलाएंगे राज्यपाल महोदय को। एडवोकेट जनरल ये राज्य के पहले विधि अधिकारी बोले जाते हैं। अनुच्छेद नंबर 165 में इनके बारे में जानकारी दी गई है। इनका टेन्योर कोई फिक्स नहीं होता है, ये राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम ये किस वर्ष पेश किया गया था? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, देखो भैया बहुत बढ़िया सवाल। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम की जब भी बात करोगे तो ये उन्नीस सौ बहत्तर, चौसठ में यूटीआई की स्थापना होती है, चौसठ में भैया बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना होती है, अट्ठासी में बच्चे सेबी की स्थापना होती है, चौवन में भारत रत्न दिए जाने शुरू होते हैं।
चार चार पांच पांच क्वेश्चन आप लोगों को मिल रहा है एक एक क्वेश्चन से, ठीक है। बस नोट कर लो जो नहीं पता है, जो पता है उसको नोट करने की कोई आवश्यकता नहीं, जो नहीं पता है एडिशनल इंफॉर्मेशन में उसको जरूर नोट करिए, क्योंकि ये आपके एग्जाम में सीधे सीधे पूछे जाएंगे, इस बात की गारंटी है, फंसेगा तो। कौन सा रोग बैक्टीरिया के कारण नहीं होता है? बैक्टीरिया के कारण कौन नहीं होता? देखो वूपिंग कॉफ, काली खांसी, बैक्टीरियल बॉर्न है, हीमोफिलस पर्टुसिस इसके बैक्टीरिया का नाम है, तो ये तो होगा नहीं आंसर, ये तो बैक्टीरिया से होता है। सालमोनेला टाइफोसा ये भी नहीं होगा भाई। तपेदिक भी आपका माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया है इसका। मलेरिया जो है ये प्रोटोजोआ से होता है, ठीक है भाई, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हो गया भाई मलेरिया। लोकसभा में अनुसूचित जाति के प्रतिनिधियों के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं? लोकसभा में अनुसूचित जाति के प्रतिनिधियों के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं? अनुसूचित जाति मतलब एससी मतलब शेड्यूल कास्ट। अब देखो याद रखोगे, टोटल 131 है। एससी के लिए 84, एसटी के लिए 47, जोड़ दोगे 11, 1 गया, 8 4 12, 1 13, 131 हो गई भाई टोटल। एससी के लिए चौरासी हैं, एसटी के लिए सैतालीस हैं। ये पॉइंट आप लोग याद रखोगे, ठीक है भाई, क्लियर है सारे के सारे लोगों को। आगे बढ़ जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी राष्ट्रीय पार्टी नहीं है यहां पर? देखो यार, नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी शरद पवार अध्यक्ष हैं, ठीक है, ये सीपीआई, ये सब राष्ट्रीय पार्टी नहीं। All India Trinamool Congress NPP राष्ट्रीय पार्टी की दर्जा जो है ये आपकी है, ये भी है, यानी क्वेश्चन का आंसर नहीं होगा इनमें से। बहुजन समाज पार्टी सीपीआई, देखो यहां पर कौन कौन सी राष्ट्रीय पार्टी है, ये हो गई राष्ट्रीय, ये हो गई राष्ट्रीय, ये हो गई राष्ट्रीय, लेकिन ये दोनों राष्ट्रीय नहीं है, बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी। क्योंकि प्रश्न में यही पूछा यार कौन सी राष्ट्रीय पार्टी नहीं है, तो आपका आंसर हो जाएगा ये, क्योंकि इनमें सब में है एक एक, तो इसलिए आंसर क्या हो जाएगा ये फोर। टोटल कितनी राष्ट्रीय पार्टी है? आठ। आठवीं कौन सी है? एनपीपी। ये पीएस संगमा साहब के सुपुत्र हैं, इसके राष्ट्रीय अध्यक्ष कॉनराड संगमा जो मेघालय के सीएम हैं, नेशनल पीपल्स पार्टी, और इसका सिंबल है भैया पुस्तक, चुनाव निशान क्या है उसका? पुस्तक है। अगला सवाल है, नरेंद्र मोदी जी दूसरी बार पूर्ण बहुमत से सरकार बनाई, सत्रहवीं लोकसभा में नेता चुने गए, ठीक है, ये कौन सा समय है जब वो पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाई गई? दूसरा, तीसरा, चौथा या पांचवा? फटाफट आंसर करोगे। मोदी जी के समय की बात कर रहे हैं, ओवरऑल नहीं, तो ये तीसरा समय है जब हम लोग कह सकते हैं पूर्ण बहुमत के साथ सरकार यहाँ पर बनाई गई है, याद रखिएगा, ठीक है, याद रहेगा। अब देखो यहाँ पर दूसरी चीज और है, अब ये मत समझिएगा ये दूसरी बार, क्योंकि ये जो व्यक्ति के हिसाब से हैं, ये व्यक्ति के हिसाब से तीसरी बार तीसरे व्यक्ति हैं जो लगातार तीसरी बार बनते हैं, जवाहरलाल नेहरू और मनमोहन सिंह जी के बाद में।
ठीक है भैया, चलिए आगे बढ़ते हैं। गुलजार का असली नाम क्या है? संपूर्ण सिंह कालरा, ए एस दिलीप कुमार या मोहम्मद यूसुफ खान या कुमुदलाल गांगुली? क्या आंसर होगा? फटाफट आंसर कीजिए भाई, क्या सही उत्तर होगा बोलिए। देखो यार मस्त सा क्वेश्चन है और मस्त तरीके से ही आप लोग आंसर कीजिए, मस्त तरीके से ही आंसर करना है आप सारे विद्यार्थियों को। फटाफट एक बार शेयर जरूर कीजिए session को, जितने लोग भी हैं एक बार तेजी से यार session को शेयर जरूर करेंगे। फटाफट से आप सभी लोग session को बच्चे शेयर कर दीजिए, जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं आप सभी लोग एक बार session को भैया शेयर जरूर कर दीजिए। ठीक है, मेरी बात समझ में आ रही है, हाँ या ना? देखो भाई, संपूर्ण सिंह कालरा ये गुलजार का वास्तविक नाम है। ए एस दिलीप कुमार जानते हैं किसका नाम है? बताओगे आप लोग? कोई बताएगा, गेस करे, ए एस दिलीप कुमार किसका नाम है? बोलिए भाई। ये हो जाएंगे आपके रहमान साहब का नाम है। ए आर रहमान जो म्यूजिशियन है वो हिंदू हैं, याद रखिएगा। उनका वास्तविक नाम ए एस दिलीप कुमार है। यूसुफ खान जो हमारे ट्रेजेडी किंग, अब अभी उनका निधन हुआ था दिलीप कुमार साहब का, उनका वास्तविक नाम यूसुफ खान। कुमुदलाल गांगुली अशोक कुमार का नाम था, जिनको दादा मुनि के नाम से जानते हैं ना, उनका नाम भाई कुमुदलाल गांगुली था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लोकसभा की किस जो किस संविधान संशोधन के अधिनियम से आ, सीटें जो है 525 से बढ़ाकर के 545 कर दी गई थी? कौन से संविधान संशोधन अधिनियम से लोकसभा की सीटें 525 से बढ़ाकर के 545 कर दी गई? इकसठवां संविधान संशोधन, उनहत्तरवां या इकतीसवां या बयालीसवां? क्या आंसर हो जाएगा बोलोगे भाई फास्ट। पीडीएफ के लिए आप लोग GS oblique GK by Alok sir ये टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो भैया। ठीक है, जितने लोग हैं फटाफट आंसर करोगे इसका। इसका सही उत्तर हो जाएगा यार इकतीसवें संविधान संशोधन से सीटें लोकसभा की 525 से बढ़ाकर के 545 कर दी गई। उनहत्तरवें संविधान संशोधन से दिल्ली को एनसीआर बनाया गया था। बयालीसवें संविधान संशोधन से समाजवादी पंथ निरपेक्षता और अखंडता शब्द जोड़े गए प्रियम्बल में, याद रखिएगा। इकसठवें संविधान संशोधन से जो वोटिंग एज है वो 21 साल से घटा करके 18 साल कर दी गई, राजीव गांधी के समय में ऐसा किया गया था, याद रखिएगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों। राज्य के राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता? अभी हमने एक क्वेश्चन की व्याख्या के दौरान आपको ये बताया कि गवर्नर साहब की नियुक्ति तो प्रेसिडेंट साहब करेंगे, ठीक है, हटाएंगे भी प्रेसिडेंट साहब, ट्रांसफर भी प्रेसिडेंट साहब करेंगे, सब कुछ प्रेसिडेंट करेंगे, लेकिन कहेंगे शपथ भैया जो है यहाँ लेने ना आओ, अब शपथ जो है आप राज्य में ले लीजिए। और हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश महोदय जो हैं ये गवर्नर ऑफ स्टेट को शपथ दिलाने का काम करते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट किस वर्ष लागू हुआ? 1965 में या 1985 में या 1986 में या 1988 में? कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट की जब भी बात करेंगे तो ये 1986 में होता है। और अगर पूछा जाएगा South Asian Association for Regional Cooperation SAARC की स्थापना पचासी में, Indira Gandhi National Open University कब बना? उन्नीस सौ पचासी में। 1965 में फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना होती है। 1988 में बीसों बार बताते हैं हम सेबी की स्थापना होती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से अछूता रहा, यानी कि वहां पर उसका कोई भी प्रभाव नहीं था? तो कानपुर में भैया नाना साहब थे, लखनऊ में बेगम हजरत महल थी, झांसी में लक्ष्मीबाई थी, मद्रास साउथ इंडिया लगभग अछूता रहा था, तो यहां पर कोई भी फर्क इसका नहीं पड़ा, मद्रास स्थान नहीं था। भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य कौन सा है? अब जब ऐसा सवाल आ जाए तो विद्यार्थी के मन में आ गया यार जनसंख्या के हिसाब से पूछ रहा है या क्षेत्रफल के हिसाब से पूछ रहा है, और यहां पर ना जनसंख्या का उल्लेख किया गया ना क्षेत्रफल का उल्लेख किया गया, तो परेशान होने की जरूरत नहीं। जब कोई उल्लेख ना करे तो आप ऑटोमेटिक स्वतः समझिए यार जनसंख्या और दिल्ली हो जाएगा। मेरी बात समझ में आ गई? अगर क्षेत्रफल लिखा हो तो आप कहोगे यार अंडमान निकोबार यूनियन टेरिटरी कौन सा है क्षेत्रफल में, तो अंडमान निकोबार हो जाएगा, और जनसंख्या में भैया दिल्ली हो जाएगा यूनियन टेरिटरी। मेरी बात समझ में आ गई सारे विद्यार्थियों को, हाँ या ना? जितने लोगों को एकदम क्लियर हो रही है तो एक बार यस लिख दो भाई कमेंट सेक्शन में। साई टोनी, आदि नारायण, सारे लोग बताओगे भाई, अमन, फटाफट, श्रुति सिन्हा, एक बार बताएंगे बच्चे, क्लियर हो रहा है सब कुछ? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, मिताक्षरा के लेखक कौन थे? विज्ञानेश्वर जयदेव या विष्णु शर्मा या अश्वघोष? मिताक्षरा के लेखक भैया कौन थे? तो बहुत बढ़िया सवाल है। जयदेव बिल्कुल नहीं है, जयदेव की एक बड़ी प्रसिद्ध रचना है गीत गोविंद। कौन सी है भैया? जयदेव की गीत गोविंद है, याद रखिएगा। विष्णु शर्मा की एक बड़ी प्रसिद्ध रचना है पंचतंत्र, ये विष्णु शर्मा की रचना है। और मिताक्षरा ये विज्ञानेश्वर की है। अश्वघोष की एक याद रखिएगा बड़ी प्रसिद्ध रचना है जिसको हम लोग कहते हैं बुद्ध चरित, ये भैया अश्वघोष की रचना है। अगला सवाल है, पुर्तगालियों का पहला गवर्नर कौन था? पुर्तगालियों का पहला गवर्नर अगर कभी पूछा जाएगा, ठीक है, पुर्तगालियों का पहला गवर्नर, तो आप कहोगे यार अल्मीडा है। और अल्मीडा बड़ी एक पॉलिसी के लिए जाना जाता था, इसकी पॉलिसी थी एक ब्लू वाटर पॉलिसी, जिसको हिंदी में कहते हैं शांत जल की नीति। यह वास्तविक गवर्नर बोले जाते हैं पुर्तगालियों के। और न्यूनो दा कूना जो है ये इसका बहादुर शाह से, गुजरात के शासक से विवाद हुआ था और समंदर में गिरकर बहादुर शाह जो है वो गिर जाता है, मर जाता है, फिर याद रखिएगा।
ठीक है, महात्मा गांधी द्वारा लिखित नवजीवन पुस्तक किस भाषा में थी? महात्मा गांधी साहब ने जो नवजीवन पुस्तक लिखी है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, वो किस भाषा में थी? फटाफट आंसर करोगे, हिंदी अंग्रेजी, अंग्रेजी गुजराती, या हिंदी गुजराती, या इंग्लिश और गुजराती हिंदी तीनों में। देखो जब भी याद पूछा जाए तो नवजीवन पुस्तक जो है ये आपका हिंदी और गुजराती। ठीक है भैया, आगे बढ़ते हैं। बंगाली और केसरी समाचार पत्र किसके द्वारा संपादित थे? बंगाली और केसरी, फटाफट आंसर करोगे भाई। बंगाली और केसरी समाचार पत्र, देखो बंगाली तो जो है ये सुरेंद्रनाथ बनर्जी का है। अब सुरेंद्रनाथ बनर्जी हमको तीन में दिख रहे हैं तो इसको तो ऐसे उड़ा दो। अब केसरी और मराठा तिलक के थे, केसरी किस भाषा में था? मराठी भाषा में, तो एस एन बनर्जी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और तिलक हो जाएगा। अब सुरेंद्रनाथ बनर्जी 1905 में, याद रखिएगा 1905 में ये स्वदेशी आंदोलन होता है, ये इन्हीं के द्वारा स्टार्ट किया जाता है। पत्रकारिता का राजकुमार किसे कहते हैं? कभी भी पूछा जाए पत्रकारिता का राजकुमार, बिल्कुल भाई देखो group d वाले तो एकदम हमारे साथ, मैं कल से स्टार्ट कर रहा हूँ group d के लिए एक प्रीवियस पेपर सीरीज पूरी wifistudy 2.0 पर 11 बजे सुबह। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा पत्रकारिता का राजकुमार क्रिस्टोदास पाल है। मैडम ब्लाटावस्की और कर्नल अल्काट, इनके द्वारा 1875 में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना की गई थी। कहां पर? याद रखिएगा अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में ये स्थापना की गई, याद रखना है। और अमेरिका के ही सैन फ्रांसिस्को शहर में गदर की स्थापना की जाती है। तो गदर और थियोसोफिकल सोसाइटी दोनों अमेरिका में। ठीक है, बेसबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? एक बार यूपीपीसीएस में यही सवाल पूछा गया मेरे से इंटरव्यू में कि कोई ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस बताइए जो अमेरिका में स्थापित हुए हैं, कोई तीन ऑर्गेनाइजेशन। अब वहां एक तो यार मुझे याद आ गया ये, और बाकी एकदम स्लिप हो गया। और ये सोचिए जो एक बड़ी सी सीनरी लगी थी उसमें यूएस का भी एक डिज़ाइन लगा था, तो बोले आप सोच सकते हैं थोड़ी देर, लेकिन जब रिकॉल नहीं हुआ तो आप लोग समझ सकते हैं कि ऐसे प्रश्न बहुत सारे पूछे जाते हैं। और उसी Batch में एक और कैंडिडेट थे, तो उनसे पूछा गया भाई एक सवाल, उनसे एक सवाल पूछा गया कि ये बताइए कि दक्षिण अफ्रीका के एक बड़े प्रसिद्ध व्यक्ति हैं, उनको नोबेल प्राइज मिला है और उनका नाम बताइए। अब जब इंटरव्यू का बड़ा प्रेशर होता है ना विद्यार्थियों पर, तो बड़ी आसान आसान सी चीज़ें भी भूल जाते हैं। तो इसलिए मॉक जो है ना, मॉक जब भी आपका इंटरव्यू कॉल है तो मॉक अधिक से अधिक करो। मॉक करता क्या है? मॉक झिझक समाप्त करता है। मॉक विद्यार्थी के केवल झिझक समाप्त करता है और कुछ नहीं समाप्त करता। जो हेजिटेशन है, जो प्रेशर में आते हो वो समाप्त करता है। बेसबॉल में खिलाड़ी होते हैं भाई नौ, पंद्रह किसमें होते हैं? रग्बी में। पंद्रह किसमें होते हैं? रग्बी में खिलाड़ी होते हैं। और छह किसमें होते हैं भाई? वॉलीबॉल में खिलाड़ी होते हैं छह। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पेशवा वंश की स्थापना किसने की? बालाजी विश्वनाथ, माधवराव बल्लाल या नारायण राव या बाजीराव सेकंड?
बोलो भैया। देखो बहुत बढ़िया सवाल है। पेशवा वंश की अगर स्थापना की बात करते हैं तो पेशवा वंश की स्थापना बालाजी विश्वनाथ करते हैं। कौन करते हैं? बालाजी विश्वनाथ करते हैं। ये पॉइंट आप लोगों को क्लियर होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक गैर संवैधानिक निकाय है? देखो सबसे पहले हम लोग जानते हैं 15 मार्च 1950 को प्लानिंग कमीशन बना, नेहरू जी ने बनाया, और मोदी जी की सरकार आई 2014 में, तो इन्होंने इसका नाम हटा दिया और नीति आयोग बना दिया और ये बनाया 1 जनवरी 2015 को। लेकिन अगर सवाल कभी भी आए प्लानिंग कमीशन के अंतिम अध्यक्ष कौन थे, ठीक है, तो आप लोग याद रखना है अंतिम अध्यक्ष मोदी जी ही हैं, ठीक, ये जरूर याद रखना है, क्योंकि ये 1 जनवरी 2015 को बनता है, तो ये तो भाई चौदह में बन जाते हैं मोदी जी प्रधानमंत्री। चौदहवें वित्त आयोग ने राज्यों का हिस्सा तय करते हुए किस वर्ष को जनसंख्या का या जनगणना का आधार माना? तो ये सवाल का आंसर हो जाएगा 1971। वित्त आयोग कौन से आर्टिकल में है? 280 में है। कौन गठित करता है? तो याद रखिएगा राष्ट्रपति गठित करते हैं। वर्तमान में कौन सा चल रहा है? 15वां। कब से कब तक है इसका टेन्योर? 2020 से 25। पहला कब गठित हुआ? 1951 में। पहले का टेन्योर कितना था? उन्नीस सौ बावन से लेकर के उन्नीस सौ सत्तावन तक पहले का टेन्योर था। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत की पहली महिला जिसे राज्य चुनाव आयोग का नेतृत्व किया था, राज्य चुनाव आयोग, देखो भैया राज्य चुनाव आयोग का जो नेतृत्व किया है वो नीला सत्या नडेला ने किया है, राज्य चुनाव आयोग का, यानी कि राज्य निर्वाचन आयोग की पहली महिला मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहती हैं। ये बी एस रमादेवी केंद्र की रहती हैं। किसकी रहती हैं? ये केंद्र के मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहती हैं बी एस रमादेवी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत के पहले नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कौन थे? फटाफट आंसर करोगे भाई। वी नरहरि राव, विनोद राय या एन आर पिल्लई या सीतलवाड़? क्या आंसर होगा? देखो यार, पहले सीएजी जो है वो आपके बी नरहरि राव रहते हैं। कौन रहते हैं? बी नरहरि राव जो हैं ये आपके पहले सीएजी होते हैं। ये पॉइंट आप लोग याद रखोगे, ठीक है, याद रहेगा, हाँ या ना? बोलिए बच्चे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला सवाल है आपका, पौधों में जो बाष्पोत्सर्जन की जो दर है उसको मापने वाला जो यंत्र है वो कौन सा है? वो यंत्र जो है वो कौन सा है? क्या आंसर हो जाएगा? लैक्टोमीटर बिल्कुल नहीं, दूध की शुद्धता, एनिमोमीटर भी नहीं, ये ऊंचाई नापता है, ओडोमीटर भी नहीं, गाड़ी की स्पीड वगैरह के लिए होता है। पोटोमीटर ये बाष्पोत्सर्जन की दर को मापने का काम करता है। भारतीय हीरा संस्थान कहाँ है? फटाफट आंसर करिए भाई, भारतीय हीरा संस्थान कहाँ है? बोलिए संजू सिंह।
बोले संजू बाबू, सारे लोग भैया शेयर करेंगे session को, जितने लोग भी जुड़े हुए हैं हमारे साथ। फटाफट से मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जितने लोग भी हैं आप सभी लोग एक बार session को शेयर जरूर कर दीजिए फटाफट से, फटाफट से मेरे प्यारे विद्यार्थियों एक बार सभी लोग यार session को शेयर करेंगे अधिक से अधिक, और आंसर करोगे सभी लोग विद्यार्थी। सटीक तरीके से आंसर कीजिए, एकदम आनंद आएगा। आप सभी लोगों को सटीक तरीके से आंसर करना है भाई, एकदम सटीक तरीके से आंसर कीजिए जितने भी लोग हमारे साथ में यहाँ पर जुड़े हुए हैं। ठीक है भाई, देखो यार बहुत बढ़िया सवाल है। और भारतीय हीरा संस्थान आपका ये गुजरात में है, कहाँ पर है? गुजरात में है। अब अगर पूछा जाएगा तंबाकू अनुसंधान संस्थान कहाँ है, तो तंबाकू अनुसंधान संस्थान आंध्र प्रदेश के राजमुंद्री में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सीवीवी में वीवी का मतलब क्या है? कभी भी आप डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड देखिए, पिछले उसके बैक साइड में एक इस तरीके से यहाँ पर चिप वाला बैक होता है, वहीं पर तीन डिजिट का एक कोड होता है, तीन डिजिट का होता है। अगर कभी पूछा जाएगा कितने डिजिट का, तीन का, इसको बोलते हैं कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू। तो सीवीवी में वीवी का अर्थ क्या हो गया यार? वेरिफिकेशन वैल्यू हो गया। ठीक है, बिल्कुल सूरत में है भाई, बहुत बढ़िया टैलेंट बाबू। आगे बढ़ते हैं। फेसबुक का मुख्यालय किस स्थान पर स्थित है? फेसबुक मार्क जुकरबर्ग ने जो स्थापित किया था, बताओगे भाई फास्ट। देखो यार, फेसबुक की बात करेंगे तो मैनलो पार्क कैलिफोर्निया में, ठीक है, मेनलो पार्क कैलिफोर्निया में। ग्रीन टी की उत्पत्ति किस देश से हुई? अमेरिका, चीन, भारत या ब्राजील? ग्रीन टी की उत्पत्ति किस देश से होती है, एक बार आंसर करोगे भैया। ग्रीन टी अगर कभी भी पूछा जाएगा तो आप इजीली कह सकते हो चाइना। यहां पर चाइना में इसकी उत्पत्ति होती है। सबसे अधिक विश्व में अगर सघन वन की बात करेंगे, सबसे अधिक सघन वन तो आपके ब्राजील में हो जाते हैं। ब्राजील में कॉफी उत्पादन में भी सबसे बड़ा देश कौन सा है, नंबर वन, तो आप कह सकते हो यार ब्राजील है। ठीक है, सेंटोस यहाँ पर कॉफी पोर्ट भी स्थित है। ठीक है भाई, चलिए ये हरी चाय के बारे में, जो ग्रीन टी के बारे में मैंने दिया है कि फायदेमंद तो बहुत होती है, लेकिन इसकी कितनी मात्रा लेनी चाहिए ये बेसिकली लोगों को जानकारी नहीं रहती। आइसा एक डायग्नोस टेस्ट है, ओरली डायग्नोस टेस्ट होता, कोई मशीन नहीं प्रयोग की जाती, केवल एक इंटरव्यू के माध्यम से होता है। It is diagnose for autism, ये ऑटिज्म के लिए होता है। ऑटिज्म मीन्स इसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं एएसडी, ऑटिस्टिक या autism spectrum disorder. This is a neurological disorder. क्या होता है? न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है। टाइफाइड के लिए एक टेस्ट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं पॉलीविडाल। ठीक है भाई, याद रहेगा। एड्स के लिए सारे लोग जानते हैं एलिजा होता है। ये वायरस बॉर्न बीमारी है, ये बैक्टीरियल बॉर्न है, ये बैक्टीरियल बॉर्न है, ये तो न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है।
कौन एक दार्शनिक था? फटाफट आंसर करोगे इनमें से भैया कौन सा एक दार्शनिक था, क्या सही उत्तर होगा? फटाफट आंसर करोगे भाई? बिल्कुल कर सकते हो भैया, एफ एफ फेमर्स सारे लोग कर सकते हो भाई, बिल्कुल। हाँ, खट्टा शहद भी मिलता है करें ब्राजील के जंगलों में, बिल्कुल भैया एकदम। फटाफट आंसर कीजिए, क्या सही उत्तर होगा इसका, क्या आंसर होगा भाई? देखो भैया कभी भी पूछा जाएगा तो ये दार्शनिक जो है इनमें से सुश्रुत वैद्य हैं, चरक वैद्य हैं, धन्वंतरी वैद्य हैं, चरवाक दार्शनिक, और इनके नाम से ही एक दर्शन है चरवाक दर्शन। अगर आप लोग जानते होंगे तो निश्चित रूप से ये बात जानते हैं, ठीक है। बृहस्पति ऋषि के शिष्य थे चार्वाक। किस विटामिन को जल में घुलनशील विटामिन के रूप में जानते हैं? देखो विटामिन कैसिमर फंक ने आविष्कार किया दो तरीके के, एक जल में घुलनशील, दूसरे वसा में घुलनशील। जल में घुलनशील कौन कौन से? बी और सी। वसा में घुलनशील कौन से? एडक, याद रखिएगा ये, ठीक है। अब ये जो जाना जाता है घुलनशील विटामिन, इसमें एक बड़ा महत्वपूर्ण चीज है, बहुत ध्यान से देखो, साइनोकोबालामिन। बेसिकली ये this is the part of vitamin B complex, B twelve, इसका जो बी ट्वेल्व है उसका केमिकल नेम हो जाता है साइनोकोबालामिन। तो बी और सी दोनों किसमें है? जल में है। क्वेश्चन में यही पूछा गया है, बाकी सब ये वसा में घुलनशील है। मानव मस्तिष्क का सबसे पिछला हिस्सा कौन सा होता है? मानव मस्तिष्क का सबसे पिछला हिस्सा जो है वो कौन सा है? फटाफट आंसर करेंगे भाई। आदि, अजीत, सारे लोग शेयर करेंगे एक बार session को। टैलेंट क्वीन, आदि, कार्तिक, साई टोनी, बोलोगे बच्चे? बिल्कुल भैया। देखो यार इसका सही आंसर हो जाएगा मेडुला ऑब्लांगेटा, ये सबसे पिछला हिस्सा होता है। हाइपोथैलेमस को हम लोग बोलते हैं सेंटर ऑफ हंगर, भूख का केंद्र, प्यास का केंद्र, तापमान का केंद्र सब होता है। सेरेब्रम सबसे अगला है और सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा, सबसे अगला सेरेब्रम, सबसे पिछला मेडुला ऑब्लांगेटा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। World milk day and international old age day ये कब मनाया जाता है? देखो भैया बढ़िया सवाल है। वर्ल्ड मिल्क डे एक जून को, इंटरनेशनल ओल्ड एज डे एक अक्टूबर को। नेशनल मिल्क डे पूछा जाएगा तो 26 नवंबर को नेशनल मिल्क डे, ये वर्गीज कुरियन साहब के जन्मदिवस पर मनाते हैं नेशनल मिल्क डे, लेकिन वर्ल्ड मिल्क डे एक जून हो जाएगा। सिडबी का मुख्यालय किस शहर में है? Bangalore, Calcutta, Lucknow, Pune. SIDBI small industries development bank कहते हैं ना सिडबी, तो जल्दी से बताओगे इसका हेडक्वार्टर कहाँ हो जाता है भाई? लखनऊ में। लखनऊ में अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम है, लखनऊ में हेल्थ एटीएम railway ने लगाया है, लखनऊ में एशिया का डीएनए BANK है, लखनऊ में सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट है, लखनऊ में नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट है। ठीक है भाई, सारे के सारे ऑर्गेनाइजेशन लखनऊ में है। नवाब आसफुद्दौला के द्वारा बनाया गया बड़ा इमामबाड़ा भी लखनऊ में ही स्थित है। तुलसी झील किस शहर में है? नई दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, लखनऊ। तुलसी झील, फटाफट आंसर कर दोगे भैया। तुलसी झील जो है ये कहाँ पर है? मुंबई में कह रहे हैं कुछ लोग, नई दिल्ली में। इसका सही आंसर भैया मुंबई हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। औरंगजेब ने जजिया कर कब लगाया? पंद्रह सौ चौसठ, पंद्रह सौ तिरसठ, सोलह सौ उनासी या पंद्रह सौ अस्सी? औरंगजेब के द्वारा जजिया कर बच्चे कब लगाया गया? देखो यार, औरंगजेब ने जो जजिया कर लगाया वो जजिया कर जो अकबर ने पंद्रह सौ चौसठ में समाप्त किया, अकबर ने अकबर ने पंद्रह सौ चौसठ में जजिया समाप्त किया, औरंगजेब ने इसको सोलह सौ उनासी में लगा दिया। अंतिम रूप से सत्रह सौ उन्नीस बीस में कौन समाप्त करता है? मोहम्मद शाह रंगीला जो है इस कर को सत्रह सौ उन्नीस बीस में अंतिम रूप से समाप्त करता है। ठीक है, पंद्रह सौ चौसठ में अकबर ने जजिया समाप्त कर दिया था, ये समाप्ति की डेट है अकबर ने जो, और तिरसठ में अकबर ने तीर्थ यात्रा कर को भी समाप्त किया। अगला सवाल है, समाजशास्त्र का जनक कौन है? फटाफट आंसर करोगे भाई, समाजशास्त्र का जनक जो है वो कौन है, क्या आंसर होगा? देखो बहुत बढ़िया सवाल है। सुभाष पालेकर बड़ा प्रसिद्ध नाम है, जो हम लोग कहते हैं ना जीरो बजट एग्रीकल्चर, इसके जनक ये हैं। जेम्स विल्सन ने पहला बजट 1860 में अंग्रेजों के समय में प्रस्तुत किया था। समाजशास्त्र के जनक अगस्ट काम्टे हैं और लोक प्रशासन के जनक अगर कभी पूछे जाएंगे तो वुडरो विल्सन है, और यही लीग ऑफ नेशंस के संस्थापक भी हैं। वुडरो विल्सन साहब लीग ऑफ नेशंस के बच्चे संस्थापक भी हैं। अगला सवाल है, मीमकुट फेस्टिवल है ये आपका किस राज्य में मनाया जाता है? फटाफट आंसर करोगे भाई, मीमकुट फेस्टिवल।
तेजी से आंसर करेंगे जितने लोग जुड़े हुए हैं हमारे साथ। मीमकुट फेस्टिवल जो है ये आपका बच्चे कब मनाया जाता है? क्या सही आंसर हो जाएगा? फटाफट से आंसर कीजिए भाई, फास्ट, तेजी से जितने लोग भी जुड़े हुए हैं। मीमकुट फेस्टिवल के बारे में पूछा गया है, एक बार तेजी से आप लोग आंसर कर दोगे भाई। <clears throat> क्या आंसर होगा? तेजी से आंसर करोगे भाई। मीमकुट फेस्टिवल पूछा गया है, सही उत्तर क्या होगा आपका? देखो बच्चे, अगर कभी भी मीमकुट फेस्टिवल के बारे में आपसे पूछा जाए तो आप लोग इजीली बता सकते हो मीमकुट फेस्टिवल के बारे में। और मीमकुट फेस्टिवल ये आपका मिजोरम में, मेघालय की राजधानी क्या है? शिलांग है, ठीक है भाई, याद रहेगा। और गारो पहाड़ी, खासी पहाड़ी और जयंतिया की पहाड़ियां, ये तीनों के तीनों आपकी शिलांग में है। त्रिपुरा की राजधानी की बात करेंगे अगरतला है। नागालैंड की राजधानी की बात करेंगे तो कोहिमा है, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, केंद्रीय सेवाएं निम्नलिखित में से कौन सी नहीं है? भारतीय विदेश सेवा, भारतीय राजस्व सेवा, भारतीय डाक सेवा या भारतीय प्रशासनिक सेवा। कौन सी केंद्रीय सेवा नहीं है? देखो भैया, बहुत ध्यान से आप लोग बताओगे, जो केंद्रीय सेवा है ये आपकी कौन सी नहीं है? तो प्रशासनिक सेवा को ऑल इंडिया सर्विस कहते हैं। ऑल इंडिया सर्विस तीन ही है, Indian administrative service, Indian police service, Indian forest service. और बाकी ये केंद्रीय सेवा, ये केंद्रीय सेवा, अंतर क्या होता है? पूरे भारत में कहीं भी ट्रांसफर हो जाएगा केंद्रीय सेवा में, लेकिन जो ऑल इंडिया सर्विस है उसमें एक कैडर अलॉट होता है, उसी कैडर के तहत ही उसी राज्य में उनका ट्रांसफर होता है। बोलिए भाई, यहां तक सारे लोगों को क्लियर है? अगर क्लियर है तो यस लिखेंगे, यस लिख के शेयर कर दीजिए एक बार। यस लिख के session को सारे लोग एक बार शेयर कर देंगे। अगर एकदम सटीक तरीके से आप लोगों को समझ में आ रहा है तो एक बार यस लिख के शेयर कर देंगे भाई फटाफट से, जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ जुड़े हो। बोलिए भाई, चलिए आगे बढ़ा जाए। बिल्कुल हम लोग आगे बढ़ते हैं भाई। कौन सी पंचवर्षीय योजना जॉन डब्ल्यू मुलर मॉडल पर आधारित है? जॉन डब्ल्यू मुलर मॉडल पर कौन सी पंचवर्षीय योजना आधारित है? जॉन डब्ल्यू मुलर मॉडल पर आधारित है भाई आपकी आठवीं पंचवर्षीय योजना। आठवीं पंचवर्षीय योजना जॉन डब्ल्यू मुलर मॉडल पर आधारित है। तीसरी पंचवर्षीय योजना की बात करेंगे तो इसमें भाई 1964 में यूटीआई बना है, 1965 में एफसीआई बना है और 1964 में ही तीसरी में बोकारो स्टील प्लांट की भी स्थापना होती है। ठीक है, क्लियर है। पहला हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित था पंचवर्षीय योजना, दूसरी महालनोबिस मॉडल पर आधारित है और आठवीं जॉन डब्ल्यू मुलर मॉडल। सिक्किम की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? सिक्किम फटाफट आंसर करोगे भाई। सिक्किम की जो स्थापना है वो बच्चे किस वर्ष होती है? 1975, 1987, 1966 में या सन 2000 में? फटाफट आंसर करोगे, सिक्किम की स्थापना किस वर्ष होती है? देखो यार, सिक्किम राजधानी गंगटोक है। 36वें संविधान संशोधन से सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला। 35वें संविधान संशोधन से सिक्किम को भारत में शामिल किया गया। छाछठ में हरियाणा बनता है। 2000 में तीन राज्य बनते हैं, एक नवंबर को छत्तीसगढ़, 9 नवंबर को उत्तराखंड, 15 नवंबर को झारखंड। ठीक है, याद रहेगा सन 2000 में। यूरिया में नाइट्रोजन का परसेंटेज कितना होता है? 40, 46, 50 या 30? यूरिया, यूरिया का मतलब समझ गए होंगे यार, N H two C O N H two, ये यूरिया का सूत्र होता है। इसमें जो परसेंटेज होता है भाई नाइट्रोजन का, खाद की बोरी अगर कभी भी आप देखोगे तो उसके ऊपर लिखा रहता है 46% यूरिया, उसके ऊपर एकदम बड़ा बड़ा सा लिखा रहता है कि 46% आपका नाइट्रोजन है उसमें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। वे कौन से ग्रह हैं जिनका कोई उपग्रह ही नहीं है? ऐसे कौन से ग्रह हैं जिनका कोई उपग्रह नहीं है? आंसर करोगे भाई, तेजी से आंसर करोगे, जिसका कोई उपग्रह नहीं है भाई। बोलिए भाई, फास्ट आंसर कीजिए। बिल्कुल बच्चे देखो यहाँ पर समझ लोगे, दो ऐसे ग्रह हैं बुध और शुक्र जिनके कोई भी उपग्रह नहीं है। सोलर सिस्टम का अगर पूछा जाएगा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है तो आप कहोगे यार बृहस्पति। फिर पूछा जाएगा सबसे छोटा, तो सबसे छोटा आप कह सकते हो यार बुध है। फिर पूछा जाएगा लाल ग्रह कौन सा है तो आप कहोगे यार मंगल है। फिर पूछा जाएगा आपसे लेटा हुआ ग्रह कौन सा है तो आप कह सकते हो यार अरुण जो है वो लेटा हुआ ग्रह है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। General insurance corporation of India, जिसको हम लोग जीआईसी कहते हैं, इसकी स्थापना किस वर्ष हुई थी? जीआईसी की बोलोगे भाई फर्स्ट।
क्या आंसर होगा भाई? देखो याद रखना है, जीआईसी की जो स्थापना है 1972 में, ठीक, और एलआईसी 1956 में बनता है, ठीक है भैया। ये एलआईसी 1 सितंबर 1956 को। किसे भंग नहीं किया जा सकता लेकिन समाप्त किया जा सकता है? कौन सा ऐसे है जिसको भंग नहीं किया जा सकता लेकिन समाप्त किया जा सकता है? देखो लोकसभा को भंग किया जा सकता है तो ये तो आंसर होगा नहीं। राज्यसभा को ना तो भंग किया जा सकता है ना समाप्त किया जा सकता है, तो ये भी नहीं होगा आंसर। विधानसभा को भंग किया जा सकता है तो ये भी नहीं आंसर होगा। विधान परिषद को भंग नहीं किया जा सकता लेकिन विधानसभा के बहुमत से समाप्त भी किया जाता है और बनाया भी जाता है। कई सारे राज्य हैं जैसे तमिलनाडु एग्जाम्पल है इसका, वहां पर बनी थी फिर से समाप्त हो गई। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर हो गया विधान परिषद। हिंडोला महल किस राज्य में है? हिंडोला महल गुजरात, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या पश्चिम बंगाल? हिंडोला महल भैया किस राज्य में है? बोलिए सारे लोग फर्स्ट। देखो भाई हिंडोला महल की बात करोगे तो ये आपका मध्य प्रदेश में है, और मध्य प्रदेश को हम लोग सोया प्रदेश भी कहते हैं। भाई सोयाबीन के उत्पादन में मध्य प्रदेश नंबर वन है, सब लोग जानते हैं, ठीक है। और अफीम के उत्पादन में भी भाई मध्य प्रदेश नंबर वन है, ये भी हम लोग जानते हैं। वेस्ट बंगाल की बात करेंगे, जतरा यहाँ का बड़ा प्रसिद्ध नृत्य है एक वेस्ट बंगाल का। गुजरात की बात करेंगे तो गरबा यहाँ का बड़ा प्रसिद्ध नृत्य है। अगला सवाल है भैया, सेंट्रोकोटस और एंड्रोकोटस किसके नाम थे? चंद्रगुप्त मौर्य या अशोक या चंद्रगुप्त प्रथम या समुद्रगुप्त? सेंट्रोकोटस और एंड्रोकोटस भैया किसके नाम थे? एक बार तेजी से आंसर करोगे फास्ट। देखो यार, सेंट्रोकोटस और एंड्रोकोटस की जब भी बात करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य के नाम, ठीक है, जिसने अपने जीवन का अंतिम समय कहाँ बेचारा बिताया था? श्रावण बेलगोल में। कहाँ पर बिताया था भाई? श्रावण बेलगोल में इन्होंने अपने जीवन का अंतिम समय बिताया था। ठीक है बच्चे, चलिए तो यहीं तक हम लोग रखते हैं।